Hello friends, welcome back to mansistudychannel। दोस्तों आज है 24 अप्रैल 2024 और 24 अप्रैल 2024 से रिलेटेड करंट अफेयर्स के जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं आज की क्लास में सारे क्वेश्चन को कवर करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट भी मैं आपको बताऊंगी, तो आप लोग पूरा क्लास बहुत ध्यान से देखिएगा। और दोस्तों ये क्लास आपकी मॉर्निंग सुबह सेवन ए एम पे डेली लाइव आती है, आप सभी लोग सुबह सात बजे इस क्लास के लिए तैयार रहा करिए। इससे आपकी तैयारी करंट अफेयर्स में बेहतर होने वाली है और आगे आने वाले सभी एग्जाम में आप लोग करंट अफेयर्स में बहुत अच्छा सा रिस्पॉन्स दे पाएंगे। तो चलिए देरी ना करते हुए आज के पहले क्वेश्चन पर आती हैं। आज का पहला क्वेश्चन लिखा है, किस कंपनी ने सीमेंट निर्माता की विनिर्माण क्षमता में मदद करने के लिए अंबुजा सीमेंट्स में अतिरिक्त आठ हज़ार तीन सौ उनतालीस करोड़ रुपए का निवेश किया है, जिससे कंपनी में उसकी हिस्सेदारी सत्तर दशमलव तीन प्रतिशत तक बढ़ गई है। Which company has infused an additional rate 8,339 crore in Ambuja Cements, raising it its stake in the company to 70.3% to help the cement makers manufacturing capacity. First option है अदानी समूह, सेकेंड ऑप्शन है रिलायंस समूह, थर्ड ऑप्शन है टाटा समूह, फोर्थ ऑप्शन है अल्ट्राटेक। बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number A Adani group. चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। अरबपति गौतम अडानी के परिवार ने अंबुजा सीमेंट्स में अतिरिक्त आठ हज़ार तीन सौ उनतालीस करोड़ रुपए का अंत किया। सीमेंट निर्माता की विनिर्माण क्षमता की मदद के लिए कंपनी में अपनी हिस्सेदारी सत्तर दशमलव तीन प्रतिशत की वृद्धि हुई। अदानी परिवार ने पहले 18 अक्टूबर 2022 को कंपनी में 5000 करोड़ रुपए और 28 मार्च 2024 को छह हज़ार छह सौ इकसठ करोड़ रुपए का निवेश किया था। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, क्लीन मैक्स ने पूरे भारत में नवीकरणीय ऊर्जा समाधानों को अपनाने में तेजी लाने के लिए किस कंपनी के साथ हिस्सेदारी की है? Clean Max has partnered with which company to accelerate the adoption of renewable energy solution across India? First option है माइक्रोसॉफ्ट, सेकेंड ऑप्शन है एप्पल, थर्ड ऑप्शन है एडोब, फोर्थ ऑप्शन है गूगल।
बताइएगा दोस्तों, क्लीन मैक्स ने पूरे भारत में नवीकरणीय ऊर्जा समाधानों को अपनाने में तेजी लाने के लिए किस कंपनी के साथ साझेदारी की है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर बी, एप्पल के साथ। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। अग्रणी नवीकरणीय ऊर्जा कंपनी क्लीन मैक्स ने पूरे भारत में नवीकरणीय ऊर्जा समाधानों को अपनाने में तेजी लाने के लिए तकनीकी दिग्गज एप्पल के साथ साझेदारी की है। इस साझेदारी के तहत क्लीन मैक्स ने देश भर में छह औद्योगिक स्थलों पर 14.4 मेगावाट की छत पर सौर ऊर्जा स्थापना सफलतापूर्वक स्थापित की है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, महिला विश्व बैंकिंग के सहयोग से किस संगठन ने क्लस्टर स्तर संघों के माध्यम से एसएचजी व्यक्तिगत महिलाओं तक प्रयास योजना का विस्तार करने के लिए जीविका बिहार राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन और UMED Maharashtra SRLM के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? Which organisation is in association with Women's World Banking has signed an MOU with Jeevika Bihar State Rural Livelihood Mission and UMED Maharashtra SRLM to extend Prayas scheme to SHG individual women through cluster level federations. First option है नाबार्ड, सेकेंड ऑप्शन है आरबीआई, थर्ड ऑप्शन है आईआरडीएआई, फोर्थ ऑप्शन है सिडबी। बताइएगा फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, वह है हमारा ऑप्शन नंबर डी, सिडबी। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक ने महिला विश्व बैंकिंग के सहयोग से जीविका बिहार राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन और यूएमईडी महाराष्ट्र एसआरएलएम के साथ क्लस्टर स्तर के माध्यम से एसएचजी व्यक्तिगत महिलाओं तक प्रयास योजना का विस्तार करने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। फेडरेशन यह साझेदारी सीएलएफ की क्षमता को उजागर करने में मदद करेगी और एक नया और स्केलेबल क्रेडिट वितरण पारिस्थितिकी तंत्र स्थापित करेगी। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है दोस्तों, ग्रीन हाइड्रोजन और नवीकरणीय ऊर्जा विनिर्माण परियोजनाओं के लिए विदेशी मुद्राओं में ऋण विकल्पों पर ध्यान केंद्रित करने के लिए आईआरडीईए ने कहाँ एक कार्यालय खोला है? Where did IRDEA has opened an office to focus on providing debt options in foreign currencies for green hydrogen and renewable energy manufacturing projects? First option है बेंगलुरु, सेकेंड ऑप्शन है न्यू दिल्ली, थर्ड ऑप्शन है चेन्नई, फोर्थ ऑप्शन है गांधीनगर। बताइएगा फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है हमारा ऑप्शन नंबर डी गांधीनगर। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ती हैं। भारतीय नवीकरणीय ऊर्जा विकास एजेंसी लिमिटेड ने गिफ्ट सिटी गांधीनगर में एक कार्यालय खोला है जो विदेशी मुद्राओं में ऋण विकल्प प्रदान करने में विशेषज्ञ होगा। इससे प्राकृतिक हेजिंग की सुविधा मिलेगी और ग्रीन हाइड्रोजन और नवीकरणीय ऊर्जा विनिर्माण परियोजनाओं के लिए वित्त पोषण लागत में कमी आएगी। विश्व भविष्य ऊर्जा में आयोजित लंबी अवधि के ऊर्जा भंडारण के लिए भविष्य के विकास के अवसर विषय पर एक पैनल चर्चा के दौरान इरेडा के अध्यक्ष और प्रबंध निर्देशक श्री प्रदीप कुमार दास ने रणनीतिक पहल पर प्रकाश डाला, जो हरित भविष्य की दिशा में देश की यात्रा में योगदान देगा। अबू धाबी में शिखर सम्मेलन 2024। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, कौन सा देश मेनिनजाइटिस के खिलाफ क्रांतिकारी नया मैन एफ सी वी टीका पेश करने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है? Which country has become the first country in the world to roll out the revolutionary new Men five C V vaccine against meningitis? First option है सोमालिया, सेकेंड ऑप्शन है केन्या, थर्ड ऑप्शन है सूडान, फोर्थ ऑप्शन है नाइजीरिया। बताइएगा दोस्तों कौन सा देश मेनिनजाइटिस के खिलाफ क्रांतिकारी नया man F man five C V टीका पेश करने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है?
इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर डी, नाइजीरिया देश बन गया है। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ती हैं। नाइजीरिया मेनिंजाइटिस के खिलाफ क्रांतिकारी नया मैन फाइव सीवी टीका पेश करने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है। नाइजीरिया अफ्रीका में घातक बीमारी के हॉटस्पॉट में से एक है। डब्ल्यू एच ओ के अनुसार पिछले साल 26 अफ्रीकी देशों में वार्षिक मामलों में 50 परसेंट की वृद्धि दर्ज की गई दर्ज की गई थी, जिन्हें मेनिंजाइटिस हाइपर एडेमिक देश माना जाता है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, अप्रैल 2024 में टाइम मैगजीन ने किस भारतीय अभिनेत्री को दुनिया के 100 सबसे प्रभावशाली लोगों में शामिल किया है? Which Indian actress has been included among the 100 most influential people of in the world by Time magazine in April 2024? First option है अनुष्का शर्मा, सेकंड ऑप्शन है आलिया भट्ट, थर्ड ऑप्शन है प्रियंका चोपड़ा, फोर्थ ऑप्शन है कैटरीना कैफ। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, अप्रैल 2024 में टाइम मैगजीन ने किस भारतीय अभिनेत्री को दुनिया के 100 सबसे प्रभावशाली लोगों में शामिल किया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number B, Alia Bhatt को। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ती हैं। आलिया भट्ट, अजय बंगा और साक्षी मलिक सहित भारतीय मूल के आठ व्यक्तियों को टाइम पत्रिका की 2024 के 100 सबसे प्रभावशाली लोगों की प्रतिष्ठित सूची में सम्मानित किया गया है। इस सूची में वित्त, मनोरंजन, प्रौद्योगिकी, सक्रियता और शिक्षा जगत सहित विभिन्न क्षेत्रों के विविध प्रकार के नेता शामिल हैं। इस सूची में राजनेता, बिजनेस लीडर, कलाकार, आइकन, फिल्म स्टार, एथलीट और वैज्ञानिक शामिल हैं, जिन्होंने अपने क्षेत्रों में महत्वपूर्ण प्रभाव डाला है। समग्र सूची में चार श्रेणियां हैं: नेता, नायक, कलाकार और विचारक। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने मजबूत घरेलू मांग और बढ़ती कामकाजी उम्र की आबादी के कारण 2024-25 के लिए भारत की वृद्धि का अनुमान 6.5% से बढ़ाकर कितना प्रतिशत कर दिया है? The International Monetary Fund has raised India's growth forecast for 2024 to 2025 to how much percent from 6.5% on the Back of strong domestic demand and a rising working age population. First option है 6.4 परसेंट, सेकेंड ऑप्शन है 6.7 परसेंट, थर्ड ऑप्शन है 6.8 परसेंट, फोर्थ ऑप्शन है 6.2 परसेंट। बताइएगा दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने मजबूत घरेलू मांग और बढ़ती कामकाजी उम्र की आबादी के कारण 2024-25 के लिए भारत की वृद्धि का अनुमान 6.5 परसेंट से बढ़ाकर कितना प्रतिशत कर दिया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर सी 6.8 परसेंट कर दिया है। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ती हैं। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने मजबूत घरेलू मांग और बढ़ती कामकाजी उम्र की आबादी के कारण 2024-25 के लिए भारत की वृद्धि का अनुमान 6.5 परसेंट से बढ़ाकर 6.8 कर दिया है। देश के केंद्रीय बैंक भारतीय रिजर्व बैंक का अनुमान है कि 1 अप्रैल से शुरू हुए चालू वित्तीय वर्ष में अर्थव्यवस्था 7 परसेंट की दर से बढ़ेगी। आईएमएफ का अनुमान है कि एशिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था का सकल घरेलू उत्पाद अगले वित्तीय वर्ष में 6.5 परसेंट की दर से बढ़ेगा। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से किसे अर्न्स्ट फ्रॉस्ट एंड सुलिवन के 2023 Indian company of the year award से सम्मानित किया गया है? Which of the following has been awarded Ernst Frost and Sullivan 2023 Indian company of the year award? First option है रिन्यू पावर, सेकेंड ऑप्शन है TP renewable microgrid, third option है S T T G D C India, fourth option है एनटीपीसी लिमिटेड। जल्दी से बताइएगा फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है हमारा option number C S T T G D C India. चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को देखते हैं। फ्रॉस्ट एंड सुलिवन ने डेटा सेंटर कॉलोकेशन सेवा उद्योग पर शोध किया और उसके निष्कर्षों के आधार पर S T T G D C India को 2023 Indian company of the year award से सम्मानित किया। S T T G D C India एक अग्रणी डेटा सेंटर समाधान प्रदाता है जो पर्यावरणीय स्थिरता और तकनीकी नवाचार पर जोर देने के साथ अत्याधुनिक समाधान और सेवाएं प्रदान करता है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, अप्रैल 2024 में कठिन क्षेत्रों में बेहतर सैन्य स्वास्थ्य प्रौद्योगिकी के लिए एम एफ एम एस ने किस आईआईटी के साथ साझेदारी की है? With which IIT has the AFMS partnered for better military health technology in difficult areas in April 2024? First option है आईआईटी गुवाहाटी, सेकेंड ऑप्शन है आईआईटी दिल्ली, थर्ड ऑप्शन है आईआईटी मद्रास, फोर्थ ऑप्शन है आईआईटी कानपुर। बताइएगा फ्रेंड्स, अप्रैल 2024 में कठिन क्षेत्रों में बेहतर सैन्य स्वास्थ्य प्रौद्योगिकी के लिए एएफएमएस ने किस आईआईटी के साथ साझेदारी की है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर डी, आईआईटी कानपुर के साथ। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को देखते हैं। सशस्त्र बल चिकित्सा सेवा ने भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान कानपुर के साथ सहयोगात्मक अनुसंधान और प्रशिक्षण के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। इस समझौता ज्ञापन के तहत एएफएमएस और आईआईटी कानपुर मिलकर कठिन इलाकों में सैनिकों के सामने आने वाली स्वास्थ्य समस्याओं के समाधान के लिए अनुसंधान करेंगे और नई तकनीकी विकसित करेंगे। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। आज का लास्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, 30 अप्रैल को वर्तमान प्रमुख एडमिरल आर हरि कुमार की सेवानिवृत्ति के बाद किसे नौसेना स्टाफ का नया प्रमुख नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as new chief of naval staff after the superannuation of the current chief admiral R Hari Kumar on April 30? First option है दिनेश कुमार शर्मा, सेकेंड ऑप्शन है विनेश के त्रिपाठी, थर्ड ऑप्शन है अनुज कुमार, फोर्थ ऑप्शन है दिनेश के त्रिपाठी। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number D, Dinesh K Tripathi. चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ती हैं। वाइस एडमिरल दिनेश कुमार त्रिपाठी को नौसेना स्टाफ का अगला प्रमुख नियुक्त किया गया है। वह वर्तमान में नौसेना के उप प्रमुख हैं और 30 अप्रैल को वर्तमान प्रमुख एडमिरल आर हरि कुमार की सेवानिवृत्ति पर पदभार संभालेंगे। उप प्रमुख के रूप में कार्यभार संभालने से पहले उन्होंने पश्चिमी नौसेना कमान के flag officer commanding in chief के रूप में कार्य किया था।
ठीक है दोस्तों, आई होप आज के सभी क्वेश्चन आप लोगों को बहुत अच्छे लगे होंगे फ्रेंड्स, और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट के नोट्स भी आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। एग्जाम के नज़रिए से दोस्तों क्लास बहुत हेल्पफुल रही होगी। अगर आप लोगों को क्लास अच्छी लगी हो और सारे फैक्टों को आप लोगों ने अच्छे से समझा हो तो प्लीज़ इस क्लास को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और आपके अपने चैनल mansistudychannel को सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू सो मच दोस्तों।